India की फॉरेन पॉलिसी बहुत बेस्ट है। आप यूएई में देखें कितना इन्फ्लुएंस है उनका। कनाडा के लिए अप्लाई करते हैं वो लोग, विदाउट हेजिटेशन वीज़ा मिलता है उनको, ठीक है। और pakistani रगड़ते रहते हैं अपने आप को कि जनाब किसी तरीके से मिल जाए, और रिजेक्ट होकर बैठ जाते हैं।
जब तक हमारे मुल्क में इंसाफ और कानून नहीं ना होगा, ये एटॉमिक पावर ये सब कुछ मायने से है एक किस्म की।
<laughs> बांग्लादेश हमसे बहुत आगे निकल गया, ठीक है, इकोनॉमिकली हमसे बहुत आगे। करेंसी देखें उसकी, उसकी वैल्यू देख लें, हमारे रुपए की देख लीजिए, हमारे से तो अफगानिस्तान की करेंसी बेहतर हो गई, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें खुद सोचनी है। हम लोग बीइंग मतलब कॉमन पीपल, हम लोग क्या कह सकते हैं।
हम अपने मुल्क में अपने एक गरीब भाई को रोटी नहीं दे सकते हैं तो वहाँ पे हम एटॉमिक एनर्जी जो एटॉमिक पावर है उसका क्या फ़ायदा। अब हमने रोटी की जगह वो बम तो नहीं बांधने।
नहीं खा सकते। सर हमारा नाम कहाँ चला गया?
ये देखें, वो जो सऊदी अरेबिया है ना, अगर वो उसने जिम्मेदारी ली है तो वो निपटा देगा। तो india तो बहुत शैतान है, शैतान मुल्क है यार, उसके उसके बस की बात ही नहीं है, वो कभी भी नहीं निपटाएगा।
बाद में india, india की तो बात ही ना करें, वो अपनी तरक्की पे कंप्रोमाइज़ ही नहीं कर रहे। वो रशिया से तेल भी ले रहे हैं, गंदम भी ले रहे हैं, रशिया से ट्रेड भी कर रहे हैं, सब कुछ।
आई थी जिसपे जिसका कहना था कि india ही ये जंग हल करवा सकता। अभी रिसेंटली एक समिट हो रही है सऊदी अरेबिया के अंदर, सऊदी अरेबिया तीस कंट्रीज को बुला रहा है, लेकिन pakistan को उसमें नामो निशान नहीं है।
जी जी
सबसे पहले सऊदी अरेबिया ने कॉल की है india को कि भाई आप आओ और इस मामले को सॉर्ट आउट करवाओ, रशिया और यूक्रेन के दरमियान में बातचीत करके सुलह करवाते हैं।
ऐसा ही है
क्या बात है, pakistan को कोई खाते में नहीं ला रहा और india की तरफ इतनी रुझान क्यों लोगों का?
भाईजान। एक तो पहली बात यह है कि हमारी जो pakistan की पॉलिसीज़ हैं लास्ट ईयर, बल्कि आप कह लें कि पिछले साल से, जब से रजीम आफ्टर रजीम चेंज, इतनी बुरी नाकस पॉलिसीज़ हैं जिसकी वजह से सारी दुनिया का ये है कि जनाब ये खुद अपने मसलों में घिरे हुए हैं, इनको इनविटेशन क्या देना, हर बंदा चोर है इधर, आपने चोरों को उठा के ऊपर बिठा दिया है।
जी
बाद में india, india की तो बात ही ना करें, वो अपनी तरक्की पे कंप्रोमाइज़ ही नहीं कर रहे। वो रशिया से तेल भी ले रहे हैं, गंदम भी ले रहे हैं, रशिया से ट्रेड भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। हम क्या है, हम सिर्फ ये कि वो इतना चोर है, वो ये कह गया, वो कह गया, हम अभी उसी दलदल में फंसे हुए हैं। उसकी वजह से एक तो आवाम पे बोझ पड़ रहा है, टैक्सेस आवाम पे आ रहे हैं, बिजली के बिल जो है वो गरीब आवाम पे आ रहे हैं, नई पॉलिसीज़ नया कानून जो आ रहा है वो सब गरीब आवाम पे आ रहा है।
बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात।
अमीर जो है जितनी बड़ी करप्शन करता है उतनी बड़ी उसे वजारत मिलती है। यही इमेज जो है वो इंटरनेशनल जा रहा है लोगों के पास। सऊदी आपको कॉल क्यों करें, आप क्या हो, आपके पास कुछ भी नहीं है, आप मांगते हो, बहकारी हो, आपने मांगना है, आपको क्यों कॉल करें समिट में? बताएं ना, कोई ऐसी कोई खूबी हो कि वो pakistan को इनवाइट करें। कुछ भी नहीं, आप अपने रोलों में पड़े हुए हैं, अवाम आपकी जलील हो रही है, कर्जे पे मुल्क पड़ रहा है, डिफ़ॉल्ट होने के करीब है। कोई इधर आपकी कल वो छोटी बच्ची देख ले कि मुलाजमा रिजवाना बच्ची, उसके साथ क्या किया, आपकी सिविल जजेस हैं, आपके घरों में बच्चियां काम करती हैं, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। क्या इंटरनेशनल मीडिया पे ये चीज़ें नहीं जा रही? तो ये भाईजान नाकिस पॉलिसी है, नाकिस आपकी कैबिनेट है, वज़ीर ख़ारजा नाकिस है, आपके वज़ीर आज़म नाकिस हैं, आइन आपका ज़िबा हो चुका है, कानून की बात कोई नहीं करता, तो फिर यही हाल होगा इधर pakistan में।
सर यहाँ पर अगर मैं देखूं दूसरी तरफ, सर india दुनिया की पावर बनता जा रहा है, अभी पांचवी बड़ी पावर है, तीसरी बनने जा रहा है। सर यहाँ पर हमारे बीच के हालात नहीं ख़त्म हो रहे, यहाँ पर हमारे करप्शन अभी इस हालात तक अगर हम पहुँच चुके हैं, दुनिया के अंदर हम डिक्लेयर हो गए हैं कि pakistan worst of corruption corruption के हिसाब से हम पहले नंबर पर हैं।
ऐसा ही है,
लेकिन अगर बात करेंगे india इकोनॉमिकल लिहाज से, क्या वजूहात है कि एक टाइम था कि हम कंपैरिजन करते थे, हम बताते कि हम india से आगे हैं, आज कंपैरिजन के लायक भी नहीं रहे हम,
ऐसा ही है। उसकी उसकी वजह मैं बताता हूँ।
क्यों?
हम modi को कहते हैं कि जी ये बुचर है, कसाब है, कातिल है, लेकिन modi की जो भी बात है अपनी कौम के लिए वो खड़ा है। उसने ये यूईटी जो पार्क बननी थी ना pakistan में, ये india में क्यों बनी है? सिर्फ आपके हुक्मरानों की वजह से। आज एप्पल का बानी india में क्यों जा रहा है? आपके सिर्फ हुक्मरानों की नालायकी की वजह से। आज वहाँ पे टेस्ला गाड़ी की ओपनिंग क्यों हो रही है? आपके हुक्मरानों की वजह से। आज वहाँ टेस्ला कार, इलेक्ट्रिक कार बन रही है। हमारे इधर चौदह अगस्त को जनाब सबसे बड़ा झंडा बन रहा है, हमको झंडे के पीछे, नगमे के पीछे लगा के रखा है। तो india ने तो आगे जाना भाईजान। हम कौम परस्ती में, फ़िरका परस्ती में, हम पॉलिटिशियन में वो चोर है वो चोर है उसके पीछे हैं। आप india से कंपैरिजन कर ही नहीं सकते। वो मुहिब वतन कौम है, उनके लीडर मुहिब वतन है, उधर एहतसाब होता है, उधर वज़ीर आज़म भी कटहरे में है, जनरल भी कटहरे में है, आईजी भी कटहरे में है, मीडिया भी कटहरे में है, आम आवाम भी कटहरे में है। इधर देख लो जुडिशरी सबसे बड़ी सुप्रीम कोर्ट है, कहाँ गरीबों के लिए कोई सो मोटो, अमीरों के लिए सो मोटो भी आ जाते हैं। मेरा प्रोफेशन भी ये है, लेकिन मैं फिर भी बात वही करूँगा जो एज ए pakistani करनी चाहिए। आप यहाँ किसी गरीब बंदे से पूछ लें, ये रेड़ी बान है, ये खड़े रिज़्क के लिए, अभी कॉरपोरेशन वाले आएंगे उठा के ले जाएंगे। तो किसी कि, किसी अमीर का रेस्टोरेंट बंद करके दिखाएं हमें। तो भाईजान ये अपनी पॉलिसीज़ है हमारी, उसकी बहस है, ये जंगल का कानून है, ऐसे ही है, उससे भी आगे चले गए हम।
जिसकी लाठी उसकी भैंस, जंगल का कानून। सर सरवाइव करना पॉसिबल है जहाँ जिस मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर नहीं होता वो क्या अपनी मौत खुद नहीं मर जाती?
भाईजान सर्वाइवल वहाँ होती है जहाँ पे कानून की थोड़ी सी बालादस्ती हो। इधर जंगल का कानून है, मेरे पास लाठी है मैं आपको दबा लूँगा, आपके पास है आप उसको दबा लेंगे। यहाँ निज़ाम नहीं चल सकता। यहाँ पे भूख आएगी, वारदातें होंगी, डकैती होगी, कत्ल होगी। इंटरनेशनल तो बात ही छोड़ देना कि आपको कोई इन्विटेशन आएगा, ये होगा, कुछ भी नहीं होना। आप अपने वज़ीर ख़ारजा देख लें, अपने वज़ीर आज़म देख लें, अपना वज़ीर ख़जाना देख लें, लॉ मिनिस्टर देख लें, आपने चार दिनों में चार सौ बिल आपने पास करवा लिए हैं, पता ही नहीं है कौन कौन से।
सही बात। और ऐसे ऐसे लॉस जो कि सब कुछ सब पावरें अदारे को दिए हुए अदालतों से उठाकर, यहाँ पर ये बात तो कोई अलग टॉपिक और दूसरी तरफ चले जाएंगे, लेकिन दोबारा अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं। क्या india मिलकर सऊदी अरेबिया के साथ क्या ये मसला हल हो सकता है? यूक्रेन और रशिया के दरमियान जंग का क्या india करवा सकता है ये मसला सॉर्ट आउट?
भाईजान india करवा नहीं सकता, लेकिन आप देखें india ने इंटरनेशनल लेवल पे वो जगह ज़रूर बन रही है।
एग्जैक्टली,
जो समिट हो रहा है इधर इनवाइटेड india ज़रूर है, pakistan नहीं है।
बिल्कुल सबसे पहले नंबर पर कौन?
सबसे पहले नंबर पे आप एक साल पीछे चले जाएं, अफ़गानिस्तान को अगस्त में क्लियर करवाया बातचीत करके, pakistan ज़ामिन था, हालांकि वहाँ से क्लियर करवाना बड़ा मुश्किल काम था।
हाँ जी जी बिल्कुल,
अमेरिका और तालिबान के दरमियान इमरान खान आया है, उसने अब बातचीत करवाई है, मसला हल हो गया। यूक्रेन तो चलो मसला india को सीट मिल गई है, india इंटरनेशनल लेवल पे रिकॉग्नाइज हो रहा है। वजह सिर्फ यही है, वही मैं आपको बात बताऊंगा, उनकी पॉलिसीज़ अच्छी है बस।
पॉलिसीज बहुत अच्छी है। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
So nice, thank you.
Thank you so much and nice to talk with you. बहुत ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम ठीक है।
सर नाम आपका, क्या करते हैं आप?
नदीम, ये जो ऑफिस में जॉब करते हैं।
माशाल्लाह, वेरी नाइस। सर बेसिकली बात करने का पर्पस ये है सर, यूक्रेन और रशिया के जंग के रिलेटेड सऊदी अरेबिया ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया। सऊदी अरेबिया ने तीस कंट्रीज़ के एक समिट बनाया। उस समिट के अंदर सबसे पहले नंबर पर उसने कॉल india को की है। pakistan को अभी तक कोई कॉल नहीं आई, ना इस बारे में कहीं बातचीत चल रही है। अगर हम देखें इससे पहले अमेरिका ने एक स्टेटमेंट दी थी यूक्रेन और रशिया की जंग को लेकर, उसने कहा था अगर इन दरम, इस दोनों मुल्कों के दरमियान अगर कोई सुलह करवा सकता है तो वो india करवा सकता है। तो दुनिया के अंदर india को इतनी पजीराई, इतनी पजीराई क्यों मिलती जा रही है एज़ कम्पेयर टू pakistan?
ये हमारी अपनी फॉरेन पॉलिसीज़ हैं, उनके लिए फेलियर्स हैं। हमारी फॉरेन फॉरेन मिनिस्ट्री को समझते कौन क्या है, कोई वर्थ है किसी मुल्क में बता दें हमारे पासपोर्ट की क्या वर्थ है, हमारी अपनी प्लानिंग्स क्या है, पॉलिसीज़ क्या हैं, कितनी उसको अप्रिसिएशन मिलती है। ये उसी के नतीजे हैं और क्या है। india की फॉरेन पॉलिसी बहुत बेस्ट है। आप यूएई में देखें कितना इन्फ्लुएंस है उनका, कनाडा के लिए अप्लाई करते हैं वो लोग, विदाउट हेजिटेशन वीज़ा मिलता है उनको, ठीक है। और pakistani रगड़ते रहते हैं अपने आप को कि जनाब किसी तरीके से मिल जाए और रिजेक्ट होकर बैठ जाते हैं। ये हमारी अपनी इंटरनल फेलियर्स हैं और कोई वजह नहीं इसमें।
हमारा पासपोर्ट दुनिया के अंदर फोर्थ वर्स्ट तरीन पासपोर्ट के रैंकिंग में आता है नीचे से।
ऐसा ही है,
सर अगर बात करें तो क्या आ, india वाकई में ही रशिया और यूक्रेन के दरमियान सॉर्ट आउट करवा सकता है मामला?
बिल्कुल करवा सकता है जनाब। वो अगर उसकी इतनी वर्थ है तो जब भी उसको इन्वॉल्व किया गया ना, उसके बगैर तो नहीं हो सकता। और कोई कंट्री क्यों नहीं?
अभी तक हमें कोई कंसर्न में नहीं लिया गया इस बारे में, ना कोई हमें कॉल आई, ना कोई हमारी मीडिया में इस तरह के चर्चे।
हम किसी खाते में नहीं हैं, हम अपने इंटरनल मैटर्स में इतने उलझे हुए हैं कि हमें एक्सटर्नल की तो कोई, कोई क्या कहना चाहिए, क्योंकि पूछता ही नहीं है। तो ये इश्यूज हैं, ये हम लोग बेसिकली ना बहुत बैकवर्ड हो चुके हैं, बहुत बैकवर्ड पे आ चुके हैं। कुछ बहुत सारे इश्यूज हैं इनमें, क्या कह सकते हैं आप।
सऊदी अरब तो हमारा राइट हैंड था एक टाइम पे।
जी हाँ, आप शुक्र कीजिए कि उसने आपको स्टैंड दिया हुआ है और आप फाइनेंशियली खड़े हैं। अगर ये भी ना करते तो कहाँ खड़े थे आप, वो सोचिए। ये हमारे टोटल फेलियर्स हैं, गवर्नमेंट फेलियर्स हैं। हमारे अपनी आवाम की क्या इसमें प्रॉब्लम है, वो उसी पे बेस कर रही है ना हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ पे। तो जब उसमें कोई वर्थ नहीं है, उसको कोई भार नहीं है, तो फिर हमें मसालत के लिए कौन पूछेगा?
क्या वर्थ है हमारी इंटरनेशनली, बता दें।
क्या आप हमें रिलेशन बेटर कर लेनी चाहिए india पड़ोसी के साथ, india के साथ, अफगानिस्तान के साथ, उसके बाद बांग्लादेश के साथ?
<laughs> बांग्लादेश हमसे बहुत आगे निकल गया, ठीक है, इकोनॉमिकली हमसे बहुत आगे। करेंसी देखें उसकी उसकी वैल्यू देख लें, हमारे रुपए की देख लीजिए, हमारे से तो अफगानिस्तान की करेंसी बेहतर हो गई, ठीक है।
बेहतर हो
तो ये चीज़ें हमें खुद सोचनी है। हम लोग बीइंग मतलब कॉमन पीपल, हम लोग क्या कह सकते हैं? ये तो पॉलिसी मेकर्स का काम है। हम डॉलर है वो कहाँ से कहाँ पहुँचा रहे हैं आप, ठीक है। तो जिनके बाहर पड़े हुए हैं वो वहीं पड़े पड़े मल्टीप्लाई हुए जा रहे हैं। आपकी मेरी तनख्वाहें कितनी बढ़ जाएंगी, कितने कहाँ खड़े हैं, ये बस ये देखना है हमें। पॉलिसीज़ यही हैं यहाँ की, बस अपना आप देखो।
सर आखिरी क्वेश्चन, उसके बाद आपको इजाज़त है। सर जिस तरह से हम देखते हैं कुछ टाइम पहले सऊदी अरेबिया में, सॉरी यूएई हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब गए थे, उन्होंने india के साथ कोई रिलेशन बेटर करने की बात की, तो india से भी जवाब आया कि वाकई में हम बेटर करेंगे आप लोगों के साथ रिलेशन। और रिलेशन बेहतर करते साथ ही हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अगर वो 370 का आर्टिकल कश्मीर से हटाते हैं फिर हमारे रिलेशन बेहतर होंगे। कल उन्होंने स्पीच दी, उसके अंदर भी कहा कि अब हमें india के साथ रिलेशन बेहतर कर लेनी चाहिए, चाहे जिस तरह की भी सिचुएशन हो। क्या कहना चाहेंगे आप? वो हमें कुछ सिखाते भी नहीं लेते।
वो आपने देखा था ना, वो अमेरिका गया था जब modi, तो उसने क्या कहा था कि pakistan कोई इशू नहीं है हमारे लिए, कुछ और बात करें।
जी <laughs>
<laughs> तो समझ जाए इस बात में काफ़ी कुछ है। वो अपने मुफाद देखेंगे कि आपके देखेंगे?
सही बात है।
उनको क्या हासिल है जी pakistan स्टेबल हो जाए या उसकी बेटरमेंट के लिए कुछ हो जाए या एग्रीमेंट ऐसे हो जाए। दिल चाहता है पानी छोड़ देता है, दिल चाहता है हम अपना क्रॉस the border वो हमले मुले करवा देता है, टेररिज्म करवा देता है। उसको क्या फिक्र है? वो कह रहा है ये अंदर ही अंदर लड़ रहे हैं, ये खुद ही मर रहे हैं, हमें क्या, ये हमारी टेंशन नहीं है pakistan.
सर आपको लगता है कि वो टेररिज्म करवाने की उसको ज़रूरत है, जिस किस्म के वो ग्रो कर रहा है, दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बन गया अपने रिलेटेड? उन्होंने कहा narendra modi के पिछले आपने जिस तरह का बयान किया उसको मैं कोट करूंगा, उन्होंने कहा कि हम india pakistan कर करके आज आपका हम अगर हम india pakistan ना करते तो आज हमारी स्पीड डबल होती है इससे। सर वो डबल स्पीड के तहत जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर मेरी हुकूमत नेक्स्ट फाइव ईयर भी आती तो मैं थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बना दूंगा, फिफ्थ तो, तो है अभी
हाँ तो वो सही कह रहे हैं ना, उसमें शक क्या है?
हमारे पास कोई है इस तरह का?
हमारे फार्मूले ही गलत हैं, हमारी प्लानिंग ही गलत है, मिस प्लान कंट्री है ओवरऑल। क्या आप बेटरमेंट के लिए मुझे बता दीजिए, थ्रू आउट देख लें, ये जो अभी जो करंट गवर्नमेंट है, नारे बहुत हैं, हम ये कर देंगे, हम इस हाल पे पहुँचे क्यों हैं?
क्यों पहुंचे?
उसकी बेस देखिए ना कि हमारे इंटरनल क्या इश्यूज हैं। हमारे एक तो नेचुरल क्राइसिस वो अपनी जगह जो टाइम टू टाइम आते रहे, उसके अलावा फिर हमारी अपनी प्लानिंग्स, कुछ हमारे पर्सनल इंटरेस्ट्स, उनकी वजह से ये हाल हुआ हुआ ना।
जी।
तो आप किसको ब्लेम करेंगे, आप बताइए?
<laughs> Thank you.
बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
जी वालेकुम सलाम। फ़ाइन।
नाम आपका?
यूनुस जावेद।
क्या करते हैं?
मैं टैक्स कंसल्टेंट।
अच्छा, माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया। सर बेसिकली बात करने का पर्पस ये है, क्या हालात हैं मुल्क के और गुजारा कैसा चल रहा है आपका?
मुल्क के हालात आपके सामने, हालात तो बहुत ही ख़राब जा रहे हैं। बाकी हालात गुजारा बहुत मुश्किल हो ही नहीं रहा, मुश्किल तो बड़ी दूर की बात है।
सर आ, हमारे यहाँ पर मुल्क के ये हालात है, दुनिया हमें खाते में क्यों नहीं लिख रही किसी खाते में भी? अब यूक्रेन और रशिया के दरमियान का इंटरनेशनल मैटर को थोड़ा डिस्कस करूँगा आपके साथ। यूक्रेन और रशिया के दरमियान इस टाइम जंग चल रही है, उनके हालात बहुत ख़राब है, दो साल तकरीबन साल होने वाला, जंग ख़त्म ही नहीं हो रही। तो पहले बातचीत चल रही थी कि सुलह सपाटा करवाएंगे, बातचीत करवाएंगे, लेकिन अभी सऊदी अरेबिया ने ये केस उठा लिया। सऊदी अरेबिया ने समिट रखवाई है, वर्ल्ड की तीस बड़ी कंट्रीज आ रही है वहाँ पर। उस समिट के अंदर सबसे पहले नंबर पर india को इनवाइट किया गया, लेकिन अभी तक कोई खबर नहीं आई कि pakistan को भी वहाँ पर इनवाइट किया जाए और बीच के मामलात में बात की जाए, तो हमें क्यों नहीं इंपॉर्टेंस दी जा रही वर्ल्ड वाइड के अंदर?
हम इस काबिल ही नहीं है, हमारे जो हुक्मरान हैं उन्होंने हमें उस हाल पे पहुंचा दिया है कि देख लें, ये इज़्ज़त ही है ना कि उन्होंने हमें इस काबिल नहीं समझा कि वो हमें बुलाएं, तो ये सारा कसूर हमें पहुंचाया है।
बिल्कुल सही सर। एक तरफ हम बात करते हैं कि हम दुनिया के सबसे ज़रूरी हैं, हम एटॉमिक पावर हैं, हमारे पास हर चीज़ है जो कि दुनिया को हम दिखा सकते हैं, दुनिया का जवाब दे सकते हैं। सर हर चीज़ होने के बाद भी हमारी इज्जत क्यों नहीं है जिस तरह से india की रिस्पेक्ट की जाती है आजकल?
जब तक हमारे मुल्क में इंसाफ और कानून नहीं ना होगा, ये एटॉमिक पावर ये सब कुछ माइनस है एक किस्म की। जिस आ, हम अपने मुल्क में अपने एक गरीब भाई को रोटी नहीं दे सकते हैं, तो वहाँ पे हम एटॉमिक एनर्जी जो एटॉमिक पावर है उसका क्या फ़ायदा? अब हमने रोटी की जगह वो बम तो नहीं बांधने।
नहीं खा सकते।
हाँ जी।
गाइस एक बहुत बड़ा कंसर्न है, इन्होंने की ये बात हंड्रेड परसेंट बजा लाने वाली है कि बम तो नहीं खा सकते या बम बांध तो नहीं सकते, खाने की जगह खाना ही खा सकते हैं, रोटी जब भूख लगेगी बंदा रोटी खाएगा, बम थोड़ी खाएगा। तो क्या समझते हैं आप, हमें अभी शोर आने की ज़रूरत है या नहीं? अवाम को बाहर निकल कर ये बात करनी चाहिए कि नहीं भाई हमें रोटी दो, हमें जैसे जिस तरह भुट्टो साहब ने कहा था कि हम घास भी खा लेंगे लेकिन एटम बम बनाएंगे, लेकिन आज हम खा रहे हैं घास।
यार उस एटम बम का क्या फ़ायदा कि जो हम पूरी दुनिया में जलील हो रहे हैं। एक ये india वो हमें इतना जलील कर रहा है, वो बल्कि वो कह रहा है कि हमें तो जंग करने की ज़रूरत ही नहीं, हम अब ये खुद ही आपस में लड़ेंगे।
वो झूठ बोल रहे हैं।
बिल्कुल, वो तो बल्कि ठीक कह रहा है, हम आपस में ही तो लड़ रहे हैं।
ठीक है, तो मौका मौका दिया उन्हें, हमारे साथ जंग करने की ज़रूरत ही नहीं है।
मौका दिया ना हमने।
हमारे अंदर ही सब कुछ इधर लोग मौजूद हैं जो आपस में लड़ाई भी कर रहे हैं, जंग भी कर रहे हैं, वो तो खुश हैं उन्हें।
सर फिर तो हम नौकर हुए ना, वो तो वो तो हमारे सरदार हुए जिनको हम कमा के दे रहे हैं, हमारे टैक्सेस पर वो राज कर रहे हैं।
आ, बिल्कुल, ये तो हंड्रेड परसेंट है, बिल्कुल वो राज कर रहे हैं।
सर कब तक चलेगा ये?
ये चेंजिंग तो आनी चाहिए, तो फिर ही ये हालात ठीक होंगे, अदरवाइज इम्पॉसिबल।
बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा बात करके। साल होने वाला है, उस जंग के बरक्स पूरी दुनिया पर इफेक्ट हो रही है, महंगाई बढ़ रही है, इन्फ्लेशन रेट बहुत ज़्यादा हो गया। सर इसी बरक्स अगर हम बात करें तो क्या pakistan पर भी उसी चीज़ का इफेक्ट है या फिर हमारी अपनी नाअहली है?
नहीं, इसमें बहुत सारी अपनी नाअहली है और उसका असर भी कुछ है, लेकिन ज़्यादा हमारी अपनी नाअहली है।
बिल्कुल सही सर, अभी अभी की बात कर रहा हूँ मैं, आ, कल आज और कल के दरमियान एक मीटिंग रखने वाले हैं, चार और सॉरी पाँच और छः के दरमियान मीटिंग रखने वाले सऊदी अरेबिया, जिसमें पूरे तीस मुल्कों से बड़े बड़े तीस मुल्कों के मतलब कि उनको बुलाया जाएगा, गवर्नर्स को, के आगे मिल के बैठ के बात करेंगे।
क्यों? हाँ, क्यों?
तो सऊदी अरेबिया ने सबसे पहले नंबर पर india को कॉल की कि भाई आप आओ, इस मामले में बात करते हैं, यूक्रेन के मामले को सॉर्ट सॉर्ट आउट करते हैं। तो इसके अंदर pakistan को अभी तक कॉल नहीं की गई। क्या pakistan को लोग कुछ नहीं समझते अब?
नहीं, उसमें ऐसे है कि pakistan की उतनी अहमियत नहीं है कि india बहुत बड़ी मार्केट है।
क्या कहते हैं कि मांगने तांगने वाले हैं लोग, मिन हैसुल कौम। आप जाओ देखें बैठ के, वो ऐसे ही होता है, हर बंदा मांगने को तरजीह देता है, काम करने को तरजीह नहीं देता।
बहुत शुक्रिया सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करते।
बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत।
सर नाम आपका?
मोहम्मद यूनुस।
सर बेसिकली एक बात लेकर आपके सामने आया हूँ, एक टॉपिक है जो कि बहुत ज़रूरी है सर, इंटरनेशनल टॉपिक को कवर करेंगे आज हम। सर यूक्रेन और रशिया के दरमियान जंग चल रही है। कुछ टाइम पहले खबर सुनने को मिली थी कि ये जंग सिर्फ और सिर्फ india हल करवा सकता है दोनों मामलात को, क्योंकि india रशिया के भी दोस्त है और यूक्रेन के भी दोस्त है, दोनों के दरमियान बैठकर सुलह सफाया करके बात ख़त्म करवा सकता है। तो सर काफ़ी टाइम हो गया, तकरीबन साल होने वाला जंग चल रही है। तो अभी सऊदी अरेबिया ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। सऊदी अरेबिया ने कहा कि इन दोनों मुल्कों को मिल बिठा के सुलह करवाते हैं, तो india को सबसे पहले नंबर पर कॉल की है। सर वहाँ पर pakistan का कोई तीस मुल्क बैठेंगे, सबसे पहले india को कॉल किया, अभी pakistan का वहाँ पर नामो निशान नहीं है। सर हमारा नाम कहाँ चला गया है?
ये देखें, वो जो सऊदी अरेबिया है ना, अगर वो उससे ज़िम्मेदारी ली है तो वो निपटा देगा। तो india तो बहुत शैतान शैतान मुल्क है यार, उसके उसके बस की बात ही नहीं है, वो कभी भी नहीं निपटाएगा। तो वो आप सऊदी अरब को pakistani ही समझें, वो बड़े मुखलिस लोग हैं, अल्लाह का से बहुत डरने वाले लोग हैं, वो इंशाल्लाह निपटा देंगे।
सर ये शायद सर सर ये शायद हमारे माइंडसेट के अंदर ये वो शैतान लोग हैं, शायद हमारी दुश्मनी होने की वजह से, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया, लेकिन इंटरनेशनली उनको रिस्पेक्ट दी जाती है।
india से india से नहीं, दुश्मनी उनकी कार कर नहीं, वो that is okay, लेकिन कारकर्दगी जो हमारे साथ वो डील करते हैं, हमने तो उसको देखना है ना।
सर वो एक नेबर एक दुश्मन को किस तरह से डील करेंगे आप?
हाँ, हमने उसको इंटरनेट इंटर ये देखें इतना हमारा नुकसान कर रहे हैं फॉर नथिंग। हमारी तो मसाजिद का वो बुरा हाल करते हैं उनको india में।
किधर का सर? सर अगर वहाँ पर होता तो यहाँ पर भी माइनॉरिटीज़ के साथ वही हो रहा जो वहाँ पर होता।
हम हम तो इतना प्यार करते हैं माइनॉरिटी से, क्योंकि हमारा तो इस्लाम बताता है कि जितनी भी माइनॉरिटी है उनका ख्याल करें।
सर मैं मानता हूँ कि सब मोहब्बत करते हैं, लेकिन चंद एक लोग वहाँ पर भी वैसे हैं और चंद एक लोग यहाँ पर भी वैसे हैं जो।